मेहुल सारे साइन्टिस्ट को जेल से लेके बाहार निकल जाता है लेकिन मेहुल को शक होता है किटनैप तो तीन साइन्टिस्ट हुए थे तो ये चौता कहां से आया मतलब इन में से एक फेक साइन्टिस्ट है मेहुल सबके ID कार्ट चेक करता है ये पहले scientist का, ये दूसरे scientist का, ये तीसरे scientist का, और ये चौते scientist का. अब इन मेंसे एक ID कार्ट फेक है, क्या आप बता सकते है इन मेंसे कौन सा scientist फेक है? सोचे और मुझे आप कान सा कमेंट करके बताइए. ये तीसरा साइंटिस्ट फेक है, इस साइंटिस्ट की डिगरी देखिए, MBA in Finance, और बाकियों की है PhD in Chemistry, M.Tech in Chemical Compounds, M.Sc. in Biochemistry, तो ये तीन तो साइंटिस्ट वे, कोई MBA वाला साइंटिस्ट कैसे होगा, तो पागल साइंटिस्ट ने एक अपना आदमिया छुपा रखा था, मेहू उसे पकड़ लेता है और रसी से बान देता है, उसे वहीं छोड़के बाकियों साइंटिस्ट वे मेहूल जंगल में आगे बढ़ते हैं, और यहाँ पागल साइंटिस्ट गुस्से में आ जाता है, कि सारे साइंटिस्ट जेल से भाग गए है, वो तुरंत अपने आदमियों को और डॉक्स को उनके पीछे भेज देता है, पागल साइंटिस्ट ने जंगल में केमिकल लोचा मचा राखा था, जिसके वज़े से जंगल के कुछ एरियास की केमिस्ट्री बदल गई थी, हर कलर आपस में बदल गए थे, ग्रीन कलर येलो हो गया था, ब्राउन कलर ब्लै पास में देखिए, पिंक रोजेस का ट्री है, और एक रोज नीचे पड़ा हुआ है, नीचे पड़ा हुआ रोज रेड कलर का है, मतलब ये पागल साइंटिस्ट के एक्सपेरिमेंट के पहले गिर गया होगा, इसका मतलब ये रेड रोज का ट्री है, मतलब रेड कलर पिंक मेहुलव साइंटिस्ट ईसे पिंग कलर के एपल देके डर जाते हैं उन्हें जोरो से भूक लगी थी लेकिन एपल बिना काया ही आगे बढ़ जाते हैं पागल साइंटिस्ट के जंगली कुट्य मेहुल और बाकिस साइंटिस्ट को ढूंडी रहे थे पागल साइंटिस पीछे से जंगली बैट्स भेज देता है बैट्स तेजी से उड़ते हुए मेहूल और साइंटिस के पास पहुच जाते है बैट्स उनको परिशान करने लगते हैं, काटने लगते हैं मेहूल फोन निकालता है, हेल्प पांगने के लिए लेकिन नेटवक ही नहीं आ रहा था पास में लकड़ी के तुकड़े कुछ स्टोन्स पड़े हुए थे सोचे और मुझे बताईए क्या कर सकते हैं मेहूल और साइंटिस्ट बैट से बचने के लिए आपका अंसर मुझे कमेंट करके बताईए मेहूल ने जब फोन बहार निकाला था तो फोन की लाइट से बैट्स थोड़े पीछे हुए थे वही मेहूल समझ किया था कि लाइट से इन्हें डर लगता है बैट्स नाइट में ही चाकते हैं दिन में सोते हैं मेहुल ने phone का flash शालू कर दिया और bats को दिखाने लगा उससे bats डर गए और वहाँ से भाग गए मेहुल और scientist तेजिसे जंगल में आगे बढ़ने लगे मेहुल और scientist जंगल में एक bridge के पास पहुच जाते है bridge की आरत बहुत खराब है और वो कभी भी तूट सकता है नीचे एक river है जिसका flow बहुत तेज है अगर इससे swim करके जाने की कोशिश की तो river में बह जाएंगे पास में एक boat भी खड़ी है लेकिन boat को चलाने वाली लकडी नहीं है river cross करने के लिए बड़े-बड़े stones भी बने हुए है सोचिए और मुझे बताए क्या तरीका अच्छा रहेगा river cross करने के लिए bridge, swim, boat या stone सोचिए और मुझे आप कांसर कमेंट करके बताएगे river का flow बहुत तेज है तो swim और boat काम नहीं आएंगे अगर आपने boat से जाने की कोशिश की तो वो अलग direction में ही निकल जाएगी और अगर bridge से गए तो वो तूट जाएगा और आप पानी में बह जाएगे मतलब stone से कूट के जाना ही safe है मेहूल और scientist भी वही करते है tones पे कूटते हुए river cross कर लेते है और जंगल में आगे बढ़ते है जंगल में आके बढ़ते बढ़ते मेहूल का पैर एक मधूमक्य के छटे पे बढ़ जाता है उसमें से बहुत सारी मधूमक्या बाहर आ जाती है मधूमक्या मेहूल और scientist को परिशान करने लगती है वो आसपास देखते है तो ट्री की कुछ लकडिया पड़ी होती है tones पड़े होते है अब इन मधूमक्यों से बचने के लिए क्या करना होगा मेहूल और scientist को उनके पास चार option है पहला तो लकडि से मधूमक्यों को भगाने की कोशिश करे तूसरा उन पे stones फेके लकडि और stone फेकने से मधूमक्या और चिर्चिरा जाएगी और और परेशान करेगी शायद डंग भी मारे भागना भी safe नहीं है वो पीछे भागेगी धीरे धीरे चलना ही safe होगा वो लोग धीरे धीरे वहाँ से walk करना शुरू करते है और मधूमक्यों से बच जाते है तभी उन्हें पीछे से किसी के चलने की आवाज आती है मेहूल को उसके बाजू में एक परचाई दिखती है कि आप इस परचाई को देखके बता सकते है ये कौन होगा सोचिए और चल्दी से आप तानसर कमेंट कीजिए सर कटा हुआ है मतलब ये एक जॉम्बी है जॉम्बी को देख मेहूल और साइंटिस वहाँ से भागना शुरू करते है भागते भागते उन्हें सामने का एक गड़ा नहीं दिखता और वो लोग उस गड़े में गिर जाते है अब जॉम्बी उनके पास आने लगता है कड़े में उन्हें कुछ चीजे दिखती है तीन गुलेल दिखती है एक बंदूक, एक कटर, एक बैट क्या इन में से कोई चीज को यूज करके वो जॉम्बी को भगा सकते है सोचे और मुझे आप कांसर कमेंट करके बताईए मेहुल बैट भी यूज कर सकता है लेकिन बैट सर्फ एक है और उसके लिए जॉम्बी के पास जाना पड़ेगा गुलेल यूज करना बेस्ट रहेगा वो दूर से ही जॉम्बीस को मार सकते है मेहुल और साईंटिस्ज गुले लुटाते है और जॉम्बीस पे स्टोन फिकना शुरु कर देते है जॉम्बीस डर के वहां से भाग जाता है मेहुल और साईंटिस्ज घट्ने से बहार निकलते है और जंगल में आगे बढ़ते है तब ही उन्हें highway road दिख जाता है लेकिन road तक पहुचने के लिए उन्हें इस river को cross करना होगा river पे stones पड़े हुए है पे लोग stones पे कूदना शुरू करते हैं पहले 1, 2, 5, 10 और 17 पे जम करते हैं अब next stones है 24, 26 और 28 सोचिए और मुझे बताइए उनको कौन से stones पे जम करना चाहिए जो safe होगा अगर गलत stones पे कूदे तो stones टूट जाएंगे और वो लोग river में बह जाएंगे सही stone है 26 1 और 2 का difference है 1 2 और 5 का है 3 5 और 10 का difference है 5 और 17 और 10 का difference है 7 तो अगला difference हो जाएगा 9 difference दो-दो से बढ़ रहा है तो 17 प्लस 9 हो जाएगा 26 सभी 26 stones पे जम करके river क्रॉस कर लेते हैं और highway पे बहुत जाते हैं मेहुल ने अपनी बहाद्दूरी से सारे scientists को बचा लिया इसी बात पे चल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजे चलिए अगली पहली देखते हैं गुपाल Associates में एक बहुत बड़ा corruption हुआ था वहाँ काफी टाइम से money laundering चल रही थी इधर का पैसा उधर और उधर का पैसा इधर पूरे मामले की तहकीकात करने detective मेहुल को बुलाते है मेहुल उनके office पहुचता है और उनके manager से बात करता है उनका manager मेहुल को उनकी CA से मिलाता है मेहुल CA को बोलता है कि मुझे इस company के पिछले 5 साल के सारे documents चाहिए तो CA मेहुल को बोलती है अरे ये documents तो काफी time से हमने देखे ही नहीं है ये सारे एक file में एक alarmारी के अंदर रखे हुए है मुझे लाने में थोड़ा time लगेगा मैं लेके आती हूँ थोड़ी देर बाद CA सारे documents लेके आ जाती है जब वो आते रहती है तो उसके हाथ से files घिर जाती है वो उन files में से document उठाके मेहुल को देती है और बोलती है ये लो document जो आपको चाहिए मेहुल documents को देखता है और बोलता है कि ये नकली document है ये तुमने अभी अभी बनाया है कैसे? मेहुल को ये कैसे समझता है कि ये नकली document है? क्या आप बता सकते है? चलिए इसका answer देखते है CA जो documents मेहुल को देती है उनमें holes नहीं थे मतलब ये document कभी file में रखे ही नहीं गए उसी जो मेहुल को समझ जाता है किसी ये जूट बोल रही है और उसे नकली documents दे रही है इतनी मज़ेदार पहलियों के लिए जल्दी से चैनल को subscribe भी कर लीजिए चलिए अगली पहली देखते है सना को काफी जोरों से भूक लगी थी आज उसने tomato cheese sandwiches लेके आये थे वो fridge open करती है अपने sandwiches लेने के लिए लेकिन उसके sandwiches गायब रहते है और बाजू में उसके sandwiches का foil paper पड़ा होता है उसे बड़ा गुस्सा आ जाता है वो office floor पे जाती है देखने के लिए किसने उसकी sandwich खाई तो वहाँ तीन लोग काम कर रहे होते है रोहन कहता है मैं तो सुबह से important meeting में हूँ बस ये coffee ppk के ही काम चला रहा हूँ हाँ मैंने तुमारे sandwiches देखे थे फ्रिज में रीमा कहती है मैंने तो डॉमिनो से pizza मंगवाया है बहुत जोरोजे भूक लगी थी मैंने तो आज office का frizz खोला भी नहीं है राहूल कहता है मैं तो सुबह से presentation की preparation कर रहा हूँ मम्मी ने आलू के पराठे दिये थे बस वही खाया हूँ हाँ मैंने तुमारा packet fridge में जरूर देखा था क्या आप तीनों की बाते सुनके बता सकते है sandwiches किस ने खाय होगे सोचिए और मुझे आपका answer कमेंट करके बताईए चलिए इसका answer देखते है sandwiches रोहन ने खाये है रोहन को कैसे पता चला कि सना ने sandwiches लाए थे उसके sandwiches तो foil paper में wrapped थे वही वो पकड़ा जाता है चलिए आगले पहली देखते है